गुजरात हाई कोर्ट ने Aamir Khan Ke Bete जुनैद खान की Netflix फिल्म महाराज की रिलीज पर अस्थायी रूप से रोक लगा दी है। सिद्धार्थ पी मल्होत्रा द्वारा डायरेक्टेड और YRF entertainment के तहत Aditya Chopra द्वारा प्रोड्यूस ये फिल्म 14 जून शुक्रवार को रिलीज होने वाली थी। ये निर्णय वैष्णव पुष्टि मार्गी संप्रदाय के सदस्यों द्वारा फिल्म में धार्मिक मान्यताओं की गलत प्रस्तुति पर चिंता का हवाला देते हुए दायर एक याचिका के बाद आया। चलिए बताता हूँ क्या है अठारह सौ बासठ का महाराज परिवाद मामला। महाराज अठारह सौ बासठ के ऐतिहासिक महाराज मानहानि मामले पर आधारित है। भारत के इतिहास में एक महत्वपूर्ण कानूनी लड़ाई। इस मामले ने धार्मिक संस्थानों को चुनौती दी और सामाजिक सुधार, सोशल रिफॉर्म में पत्रकारिता की भूमिका पर ध्यान केंद्रित किया। इसमें महाराज कहे जाने वाले एक प्रमुख आध्यात्मिक नेता के खिलाफ मिसकंडक्ट, कदाचार के आरोप शामिल थे, जिसे पत्रकार करसनदास मुलजी ने अपने किताब सत्य प्रकाश के माध्यम से प्रकाश में लाया। महाराज मानहानि का मामला करसनदास मुलजी के लिए एक बड़ी जीत थी, जिन्होंने वल्लभाचार्य संप्रदाय में गलत कामों को उजागर किया था। उनके साहस के लिए पूरे भारत में उनकी प्रशंसा की गई और धार्मिक प्रथाओं में भ्रष्टाचार को चुनौती देने के लिए मार्टिन लूथर किंग के बाद उन्हें लूथर का उपनाम दिया गया। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए हैं तो बॉलीवुड और साउथ इंडस्ट्री की अपडेट्स, न्यूज़ और गॉसिप्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। याचिका के जवाब में गुजरात हाईकोर्ट ने अगली सुनवाई तक महाराज की रिलीज पर रोक लगाने का फैसला किया। अदालत ने सांप्रदायिक सद्भावना, कम्युनल हार्मनी के साथ कलात्मक अभिव्यक्ति, आर्टिस्टिक इंप्रेशन को संतुलित करने और संभावित धार्मिक संवेदनशीलता के बारे में चिंताओं को दूर करने की आवश्यकता पर ध्यान केंद्रित किया। इस विवाद ने सोशल मीडिया पर बहस छेड़ दी। उन यूजर्स के बीच बॉयकॉट Netflix जैसे हैशटैग ट्रेंड करने लगे जो फिल्म की कहानी से खुश नहीं है। कानूनी विशेषज्ञों ने भारतीय समाज में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और धार्मिक मान्यताओं, रिलीजियस बिलीफ्स के सम्मान के बीच चल रहे तनाव के बारे में बहुत बात की। मेरा ये मानना है कि Aamir Khan अपने बेटे को लॉन्च करने के लिए इस तरह की सेंसिटिव टॉपिक को नहीं चुनना चाहिए था। आप क्या सोचते हैं, कमेंट करके नीचे बताइए। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना और पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर देना। धन्यवाद।